हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार, स्वागत है एक बार फिर से आप सभी लोगों का आपके अपने चैनल यूनिक टॉपर्स पे। डियर, हम लोग जो सीरीज यहाँ पे स्टार्ट करी है ना Spoken English की, उसमें आज मैं बड़ा इंटरेस्टिंग टॉपिक लेकर आया हूँ। आज मैं आपको बताने वाला हूँ, आज हम लोग बात करने वाले हैं one of the most important topic, जो क्या हम लोग आज ये सीखेंगे कि हम लोग कौन से सेंटेंस को ऐसे हम लोग बात करते हैं रेलवे स्टेशन पे। Means we are going to learn how to talk at railway station. आज हम लोग क्या सीखने वाले हैं कि if you are at the railway station and how you have to talk, how you have to make conversation with your friends, with your family members, with the station master, these things. तो आप कैसे वहाँ पे बात कर सकते हैं, ये हम लोग आज सीखने वाले हैं। आइए देखते हैं। सबसे पहला सेंटेंस जो हम लोग जनरली यूज करते हैं, क्या क्या यहाँ पर नज़दीक में कोई रेलवे स्टेशन है? क्या बोलते हैं हम लोग जनरली, क्या पूछते हैं भाई, क्या पूछते हैं, सामने वाले से पूछते हैं, या फिर जैसे मान लीजिए स्टेशन के आसपास हैं, या कभी-कभी हम लोग रूम पे अपने घर पे हैं तो अपने फैमिली से पूछते हैं कि यहाँ पे नज़दीकी रेलवे स्टेशन कौन सा है। तो हम लोग क्या बोलते हैं, is there a railway station near here, is there a railway station near here. या हम लोग और भी किस तरीके से कहते हैं, where is the nearest railway station. Where is मतलब कहाँ पे है, वेयर is, वेयर इज मतलब कहाँ पे है railway station, where is the nearest railway station. जब हम लोगों को ये जानना होता है कि आपके आसपास कौन सा नज़दीकी रेलवे स्टेशन है, तो आप क्या कहेंगे, या तो कहेंगे is there a railway station near here, या आप कहेंगे where is the nearest railway station. In the same way क्या हमारे पास नेक्स्ट सेंटेंस है, क्या आप मुझे बता सकते हैं स्टेशन कितनी दूर है? Can you tell me how far is the railway station. अब यहाँ पे ध्यान से समझिएगा इस बात को। यहाँ पे देखिए हमने क्या कहा है, can you tell me how far is the railway station. How far मतलब क्या होता है, how far मतलब होता है कितनी दूर। How far मतलब क्या होता है, how far मतलब होता है कितनी दूर। तो जब हमें ये बताना होता है डिस्टेंस के लिए तो हम लोग how far का यूज़ करते हैं। जैसे आप ये पूछ सकते हैं, क्या आप बता सकते हैं कि यहाँ से बस स्टॉप कितनी दूर है, तो आप कह सकते हैं can you tell me how far is the bus station. In the same way next slide हमारे सामने क्या है, क्या यहाँ पर कोई मेट्रो स्टेशन है, is there any metro station round here. या ये भी कह सकते थे हम लोग, is there any metro station near me. यहाँ पे हम लोग क्या कर सकते हैं, कह सकते हैं क्या, नियर मी भी कह सकते हैं। समझ में आ रही बात। यहाँ पर हम लोग क्या बोल सकते हैं, नियर मी भी बोल सकते हैं। ओके, हम क्या कह सकते हैं, is there any railway station near me, या is there any metro station near me. तो हम लोग जब भी किसी वस्तु का कहना होता है, कोई वस्तु आसपास हो, तो हम लोग ऐसे ही बोलते हैं, is there any shop near me, मेरे आसपास कोई दुकान है क्या यहाँ पे। इन द सेम वे, क्या आपको पता है आजमगढ़ के लिए अगली ट्रेन कब है? क्या आपको पता है पटना के लिए अगली ट्रेन कब है? तो आप ऐसे यहाँ पे कैसे यूज़ करेंगे? आप कहेंगे क्या कि do you know where is the next train for Patna, when is the, sorry, uh, how will you say, you will say, uh, how do you know when is the next train for Patna. अब देखिए यहाँ पे मैंने व्हेन का यूज़ किया है, यहाँ पे देखिए मैंने व्हेन, व्हेन मतलब पता है आपको एक डब्ल्यू एच वर्ड होता है, और जो क्या होता है हम लोग इंटरोगेटिव सेंटेंस में खूब ढेर सारा सीखे हैं। तो व्हेन मतलब होता है कब, ठीक है, कि when next train for the Patna, okay, अगली ट्रेन, यहाँ पे आप द का भी यूज कर सकते हैं, डिस्ट्रिक्ट के सामने इसमें कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। इन द सेम वे एयरपोर्ट के लिए अगली ट्रेन कब है, when the next train to the airport, when the next train to the Delhi, when the next train to Patna, when the next train to Hyderabad. जब हम लोगों को ये पूछना होता है ना कि अगली ट्रेन किसी भी स्थान के लिए कब है, तो हम लोग क्या कहते हैं, where is the next train का बात करते हैं। वहाँ पे हम लोग क्या कहते हैं, हम लोग कहते हैं कि वेयर इज द, या sorry, when is the next train to the airport, when is the next train to bus stop. हम लोग ऐसे सेंटेंस का यूज करते हैं। नेक्स्ट सेंटेंस देखते हैं, कौन सी ट्रेन पार्क जाती है, which train goes to the park. अब देखिए यहाँ पे क्या और मैंने क्या बोला आपसे कि which train goes to park. आप ऐसे और भी कह सकते हैं कि which train goes to bus stop, which train goes to Patna ना, which train goes to garden. मतलब जो भी आपको जो भी जिस स्थान की बात करनी है, ट्रेन ही क्या, बस की बस स्टॉप पे हम लोग क्या कहेंगे, which bus goes to park. मतलब क्या हो रहा है, हमने कोशिश किया है कि इसमें बस वाले सेंटेंस भी होता कि आपको एक बार रिमाइंड हो जाए। हालांकि मैं बस स्टॉप के लिए एक अलग से वीडियो आपके लिए बना रहा हूँ, मैं आपको जहाँ पे बताऊंगा कि बस स्टॉप पे हम लोग कंडक्टर से या किसी पैसेंजर से किस तरीके से बात करते हैं, किस तरीके से एक दूसरे से कम्युनिकेट करते हैं, तो उसके लिए हम लोग एक अलग से वीडियो देखेंगे। नेक्स्ट है, दिल्ली का भाड़ा या बोले तो किराया कितना है, how much is the fare for Delhi, how much is the fare for Delhi. यहाँ पे आप लिख सकते हैं क्या, how much is the fare for Delhi, कोई दिक्कत नहीं है। तो ऐसे कह सकते हैं how much the fare Delhi, कोई दिक्कत नहीं। जनरली हम लोग क्या करते हैं कि अपने Spoken English में ऐसे भी बोलते हैं कि फॉर, लेकिन अब जनरली क्या होता है, अगर हम लोग सही बात करें तो कैसे होता है, how much is the fare Delhi. बात समझ में आ रही है। नेक्स्ट देखते हैं, क्या मुझे लौटने का टिकट मिल सकता है, कैन आई गेट और रिटर्न टिकट, क्या मुझे जाने का टिकट मिल सकता है, ठीक है। तो मतलब क्या कर सकते हैं यहाँ पे हम लोग क्या बात कर रहे हैं, क्वेश्चन पूछ रहे हैं, किससे क्वेश्चन पूछ रहे हैं, हो सकता हो कि रेलवे स्टेशन पे स्टेशन मास्टर से पूछ रहे हो, टिकट काउंटर पे बात करो, तो हम लोग क्या कहते हैं, can I get a ticket for Hyderabad, क्या मुझे हैदराबाद के लिए टिकट मिल जाएगी, okay. Can I get a ticket for Delhi, क्या मुझे दिल्ली के लिए टिकट मिल जाएगी।
सेम भी हम लोग क्या कह सकते हैं, can I get a ticket, okay, can I get a return ticket, can I get a return ticket, क्या मुझे रिटर्न आने के लिए, वापस आने के लिए टिकट मिल जाएगी। नेक्स्ट सेंटेंस देखते हैं, क्या मुझे ट्रेन बदलनी भी पड़ेगी, do I have to change the train, क्या मुझे ट्रेन बदलनी भी पड़ेगी। मतलब आप पूछते हैं ना कि क्या ये ट्रेन हमारे घर को लेके जाएगी या फिर मुझे बदलनी पड़ेगी। Do I have to change the train, do I have to change the bus. ऐसे ही हम लोग बस के लिए भी कह सकते हैं कि क्या हम लोगों को, क्या हम लोगों को बस बदलना पड़ सकता है, हम लोग ऐसे भी कह सकते हैं। नेक्स्ट स्लाइड देखते हैं, अगली ट्रेन कितने बजे खुलेगी। ध्यान से देखिएगा, मैं क्या कह रहा हूँ आपसे कि अगली ट्रेन कितने बजे खुलेगी। When time will the next train leaves, अगली ट्रेन मतलब कितने बजे जाती है, ये हम लोग बात करते हैं, ये हम लोग बताते हैं। तो हम लोग क्या कहते हैं, when time will the next train leave, अगली ट्रेन कितने बजे खुलेगी। इन द सेम वे हमारे पास अगला सेंटेंस है, ट्रेन से सफ़र करना कम खर्चीला होता है। It is a very affordable, affordable travel by train. Affordable मतलब बोले तो जब हमारा एक्सपेंडिचर बहुत ज़्यादा नहीं होता है तो हम लोग क्या कहते हैं, अफोर्डेबल वर्ड का यूज़ करते हैं। अफोर्डेबल मतलब होता है, कह सकते हैं एक तरीके से बियरेबल, क्या होता है, कंफर्टेबल कह सकते हैं कि जो क्या होगा, जो हमारे लिए बहुत बियरेबल होगा, बहुत कंफर्टेबल होगा, तो उसके लिए हम लोग अफोर्डेबल का यूज़ करते हैं। क्योंकि देख जानते हैं बस के कंपेरिजन में क्या होता है, ट्रेन थोड़ी सस्ती होती है। नेक्स्ट सेंटेंस हमारे पास है, आरक्षण काउंटर किधर है, या कह सकते हैं आप कि प्लेटफॉर्म किधर है। तो ऐसे सेंटेंस हम लोग क्या कहते हैं, where is the reservation counter, where is the, कह सकते हैं आप क्या, platform, where is the railway station, where is the station master. तो जब हम लोग ये बात करते हैं कोई व्यक्ति कहाँ पे है, तो हम लोग किसका यूज़ करते हैं, वेयर इज द का यूज़ करते हैं। बात समझ में आ गई। नेक्स्ट स्लाइड देखते हैं, लोकल ट्रेन हर पंद्रह मिनट पे चलती है। The local train runs at every fifteen minutes. क्या बोला मैंने आपसे कि the local train runs at every fifteen minute. जो लोकल ट्रेन होती है ना, वो क्या करती है, प्रत्येक पंद्रह मिनट के बाद रन करती है। यह ट्रेन कब खुलेगी, यह ट्रेन कब खुलेगी, when will this train leave, ये ट्रेन कब खुलेगी। ओके, नेक्स्ट स्लाइड हमारे पास है, क्या मुझे एक टिकट मिल सकता है, can I get a ticket please. अब देखिए क्या होता है, जब हम लोगों को किसी से कुछ मांगना होता है तो हम लोग क्या करते हैं, वहाँ पे प्लीज़ का, प्लीज़ का यूज करते हैं। ओके, जिससे हमारा सेंटेंस थोड़ा पोलाइट होता है। तो यहाँ पे मैं क्या बोल रहा हूँ, can I get a ticket please, क्या मैं एक टिकट पा सकता हूँ, क्या मुझे एक टिकट मिल सकती है।
क्या यह आखिरी स्टॉप है? Is this the last stop? Is this the last stop? Stop मतलब होता है रुकना, जहाँ पे गाड़ी रुकती है। तो क्या यह आखिरी स्टॉप है? क्या ये आखिरी स्टेशन है? Is this the last station ना, ऐसे भी हम लोग बोल सकते हैं। कह सकते हैं कि is this the last point of the station, ये क्या स्टेशन का अंतिम पॉइंट है? इन द सेम वे, अब प्लेटफॉर्म टिकट का दस रुपये लगता है। The platform tickets costs rupees ten now. यहाँ पे क्या हो रहा है, मैं ये कह रहा हूँ कि the platform ticket costs, costs मतलब होता है लागत होती है किसकी, टेन रुपीज नाउ। अब क्या हो रहा है, अब दस रुपया पे करना है किसके लिए भाई, अब टिकट पे, प्लेटफॉर्म टिकट के लिए। मुझे समस्तीपुर का एक टिकट चाहिए। I want a ticket for Samastipur please. I wanna, जब से हमने यहाँ पे लिखा ना आई वांट, तो इसको हम लोग क्या बोल सकते हैं, आई वाना भी बोल सकते हैं। क्या बोल सकते हैं, आई वांट की जगह पे आप चाहे तो बोल सकते हैं I wanna. I want ticket for Samastipur please. मुझे क्या हुई, मुझे समस्तीपुर का एक टिकट चाहिए। हम सफ़र कितने बजे पहुंचेगी, at what time will the Humsafar arrive. Arrive करेगी मतलब कितने बजे हम सफ़र आएगी, ठीक है। नेक्स्ट है, मेरे पास आर ए सी है, क्या मुझे बर्थ मिल सकता है? I have an R A C. अब देखिए सोच रहा हूँ कि सर यहाँ पे एन क्यों आया है, तो बाबू मैंने आपको वर्टिकल वाले पोर्शन में बताया था कि जहाँ पे क्या होता है ना, जो साउंड होता है वो वोवेल होता है, वहाँ पे भी हम लोग एन का यूज़ करते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे जो साउंड आर आ रहा है तो उसमें ए का वो हो रहा है सेंसेशन, तो इसलिए हम लोग यहाँ पे एन का यूज़ कर रहे हैं। Okay, can I get a berth, have I have an R A C. अब यहाँ पे देखिए मैंने क्या किया, यहाँ पे एक्चुअली गलती से एम टाइप हो गया है, बट एक्चुअल में क्या यहाँ पे है, सी है। Okay, I have an R A C. Question क्या और सेंटेंस क्या हमारा, I have an R A C. मेरे पास एक क्या है, मेरे पास एक आर ए सी है। Can I get a berth, क्या मुझे बर्थ मिल सकता है। नेक्स्ट है, शताब्दी किस प्लेटफॉर्म पे पहुंचेगी, on which platform will Shatabdi arrive, on which platform will Shatabdi arrive. Next है, मैं ट्रेन पर चढ़ रहा हूँ, आई बोर्ड और ट्रेन। याद रखिए चढ़ने को हम लोग क्या बोलते हैं, बोर्ड बोलते हैं। क्या बोलते हैं, बोर्ड बोलते हैं। क्या बोलते हैं, बोर्ड मतलब होता है चढ़ना। I board a train, I board a train. मेरा पचास नंबर वेटिंग है, क्या मुझे बर्थ मिल सकता है? I have fifty waiting, can I get a berth. I have fifty waiting, can I get a berth. मेरे पास फिफ्टी वेटिंग है, क्या मुझे बर्थ मिल सकता है? Does this train stop at Ballia, क्या ये ट्रेन बलिया में रुकती है? Does this train stops at Varanasi, does this train stops at Azamgarh. तो जब हम लोग बात करते हैं ना कि ये ट्रेन क्या वहाँ पे रुकती है, तो वहाँ पर हम लोग क्या करते हैं, ऐसे सेंटेंस का यूज़ करते हैं। ओके, नेक्स्ट देखते हैं, स्टेशन का मुख्य प्रवेश द्वार किधर है? Where is the main entrance of the station, where is the main entrance. Main entrance मतलब होता है मुख्य द्वार।
मेन एंट्रेंस मतलब क्या होता है? मुख्य द्वार होता है। मेन एंट्रेंस मतलब क्या होता है? मुख्य द्वार होता है। ओके, नेक्स्ट देखते हैं। मुझे प्रथम श्रेणी का एसी टिकट चाहिए। I want a first class AC ticket या I want a first class AC ticket. तो जब हम लोग बात करते हैं वांट या I want, दोनों क्या होता है? सेम होता है। I hope आपको ये बात समझ में आ रही है। नेक्स्ट देखते हैं, मैं ट्रेन का टाइम टेबल किधर देख रहा हूँ? Where can I see the train schedule. मैं ट्रेन का टाइम टेबल किधर देख सकता हूँ ना। मैं क्या पूछ रहा हूँ आपसे कि अगर मुझे ट्रेन का टाइम टेबल देखना है तो मैं ट्रेन का टाइम टेबल कहाँ देख सकता हूँ? Where can I see the train schedule. मैं अब ट्रेन का शेड्यूल कहाँ से देख सकता हूँ? ठीक है, नेक्स्ट देखते हैं, क्या आज खड़गपुर के लिए ट्रेन है? कि is there any train for Kharagpur. And dear, this was the last sentence, that was the last sentence and I hope आप लोगों को मेरी बातें समझ में आ गई होंगी। तो आज हमने क्या सीखा? आज हमने सीखा है कि हम लोग क्या करते हैं कि कैसे सेंटेंस का यूज़ करते हैं, कहाँ पे, जब हम लोग रेलवे स्टेशन पे होते हैं। डियर, मैं एक अलग से वीडियो आप लोगों के लिए शूट कर रहा हूँ जिसमें मैं आपको बताऊँगा कि हम लोग बस स्टॉप पे कैसे सेंटेंस का यूज़ करते हैं। ऐसे और भी बहुत सारी वीडियोज़ हैं आपको इस चैनल पर मिल जाएंगी। तो डियर प्लीज़ आप लोग अगर पूरा वीडियो अगर अच्छा लगा तो प्लीज़ इसको लाइक करो और इस सेंटेंस का अपने डेली लाइफ में यूज़ करो और चैनल को सब्सक्राइब कर देना और अपने दोस्तों को बता देना। आपके दोस्त भी पढ़ने चाहिए, उनको भी ये सब चीज़ें आनी चाहिए। That's all for today, have a great day, bye bye.